नमस्कार प्यारे प्रदेशवासियों, प्रदेश में कोरोना के बढ़ते हुए मामलों को ध्यान में रखते हुए हिमाचल प्रदेश सरकार को आप सबकी सुरक्षा के लिए और कोविड के संक्रमण को रोकने के लिए कोरोना कर्फ्यू को लागू करना पड़ रहा है। यह कोरोना कर्फ्यू कल से लागू होगा। कोरोना के कारण बनी हुई स्थिति से हम सब लोग चिंतित हैं। हमारे लिए आप सबका जीवन बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए हमको हिमाचल प्रदेश में कोरोना कर्फ्यू लगाने का ये कदम उठाना पड़ा है। हिमाचल प्रदेश सरकार हर संभव प्रयत्न कर रही है कि संकट के समय में हम हर संभव मदद आप सबकी कर सके। उस दृष्टि से जहां जो लोग हॉस्पिटल में एडमिट हैं, जिनका उपचार चल रहा है, हमारे डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ सब उनकी सेवा में वहां पर काम कर रहे हैं और उनके जीवन को बचाने के लिए हर संभव प्रयत्न कर रहे हैं। और उसी प्रकार से जो लोग होम आइसोलेशन में हैं लेकिन कोविड के टेस्ट में वो पॉजिटिव आए हैं, उनके लिए भी हमारे health care workers, ASHA workers, हमारे पंचायती राज संस्थाओं के चुने हुए प्रतिनिधि भी प्रयत्न कर रहे हैं कि उनको घर में कोई कठिनाई ना हो, परेशानी ना हो, उनके परिवार वालों को भी जिस रूप में मदद की जा सकती है उस तरह से प्रयत्न किए जा रहे हैं। हम हिमाचल प्रदेश सरकार की ओर से भी उन सभी लोगों के उत्तम स्वास्थ्य की कामना करते हैं जो हॉस्पिटल में हैं और उसके साथ साथ में होम आइसोलेशन में हैं। हम सब लोगों को इस बात को समझना चाहिए कि ये संकट छोटा नहीं है, ये संकट बहुत बड़ा है और इस संकट के क्षण में सरकार अपना दायित्व का निर्वहन कर रही है, लेकिन उसके साथ साथ में इस देश के और इस प्रदेश के नागरिक होने के नाते हम भी जिम्मेवारी के साथ काम करें, यह मेरा आप सबसे विनम्र निवेदन है। प्रदेश के नागरिक होने के नाते यह हमारा नैतिक दायित्व बनता है कि हम संक्रमण को रोकने में काम करें, फैलाने में नहीं। इसलिए हमने कुछ बंदिशें भी लगाई हैं, जहां हमने राजनीतिक सारी सभाएं स्थगित कर दी हैं। प्रदेश में सैकड़ों हजारों करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स उद्घाटन और शिलान्यास के लिए तैयार हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमने वो सारे कार्यक्रम इसलिए रोके हैं कि अगर हम सभा करेंगे, बड़े कार्यक्रम करेंगे तो भीड़ का वहां पर आना होगा और संक्रमण फैलने की वहां पर आशंका होगी।
ऐसी परिस्थिति में मेरा आप सबसे भी निवेदन है कि सरकार अपने दायित्व का जहाँ पालन कर रही है, इस संक्रमण को रोकने के लिए हर संभव प्रयत्न कर रही है, वहाँ समाज को भी अपनी जिम्मेवारी को निभाने के लिए आगे आकर के सहयोग देना चाहिए। शादियों के आयोजन हो रहे हैं, हमने बार बार प्रदेश की जनता से इस, इस बात के लिए आग्रह किया, लेकिन उसके बावजूद भी हमने एक नहीं अनेक स्थानों पर ऐसा देखा कि शादियों के समारोह बहुत बड़े हो रहे हैं और जिसके कारण संक्रमण बहुत ज़्यादा फैला है। और अंततः हमको यह निर्णय करना पड़ा कि शादियाँ छोटी होंगी, 20 से ज़्यादा लोग अगर शादी में उपस्थित होंगे तो कानूनी कार्रवाई भी उसमें होगी। मेरा आप सबसे विनम्र निवेदन है कि कोविड के संकट से सभी प्रदेशवासियों को बचाने के लिए हमने कोरोना कर्फ्यू लागू किया है। आप उसमें हमें अपना पूरा सहयोग दें, नियमों का उसमें पालन करें और निश्चित रूप से मैं इस बात को कह सकता हूँ, यही एकमात्र रास्ता है कोविड से बचने के लिए, इस संकट से बाहर निकलने के लिए। मुझे पूरा भरोसा है कि आप सब लोग उसमें पूरा सहयोग देंगे, समर्थन देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।